है दोस्तों कैसे हो आप सब उमीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे साधी सुधा औरत ऐसे लड़के से अट्रैक होती है आप सोच नहीं सकते हो साधी सुधा औरत जो होती है न हर किसी से अट्रैक नहीं होती है हर किसी से इंप्रेस नहीं होती है कुछ-कुछ खासियत वाले लड़के होते हैं कुछ-कुछ अच्छी आदते देख करना साधी सुधा औरत ऐसे लड़के के तरफ ना अट्राक होती है ऐसे लड़के को ना पसंद करती है औरोतों का जो दिल होता है ना गिफ्ट देकर या घुमा फिरा कर या मीठी मीठी बातें करके हमेसा दिल जीता नहीं जाता है अगर आप अपने लाइफ में कुछ कुछ चीज़े चेंज करते हैं या फिर अगर आपकी आदतें अच्छी हैं छोटी छोटी बातें आदतें अवरतों का ना दिल जीत लेता है जिन लड़के में अच्छी आदत होती है ना ऐसे लड़के से ना औरत इंप्रेस होती है ऐसे लड़कों से ना लड़कियां अट्राक होती है ऐसे लड़के को ना लड़कियां पसंद करती है औरत को खुस करने के लिए ना उसके दिल में अपनी जगह बनाने के लिए कुछ खास चीज़े करनी पड़ती है अगर आप अपने लाइफ में खास चीज़ों को नोटीस करते हैं ना तो ज्यादा चांस होता है कि साधिस सुधा और जो होती है आपके तरफ बहुत ही आसानी से अट्राक हो जाए अगर चैनल पर नए हो तो सस्क्राइब करना अगर पुराने हो तो नोटीविशन विल ओन कर देना सिधा ही हमारा वीडियो आपके पास आ जाएगा और आप वीडियो को मिस नहीं करोगे तो बात करते हैं हम लोग सबसे पहला पुइंट के बारे में परिवार का ना रिस्पेक्ट करने वाला लरका जो लरका अपने परिवार का पसंद करने लगे हैं और एक बात हमेसा ध्यान रखना अपने घरवाले का कभी भी बुराही भी मत करना अपने घरवाले का हमेसा तारीफ करना चाहिए ऐसे लड़कों से लरकियां बहुती जल्दी ना अट्रैक हो जाती है ऐसे लरके राल आवरतों का दिल बहुती आसानी जीत लेता है, जो लड़का सब के बारे में अच्छा सूशता है, सब को लेकर साथ चलता है, ऐसे लड़के को ना अवरत मन ही मन में ना पसंद करने लगती है, अगर आपके अंदर में अच्छी आदते हैं आ तो आपको 100% पसंद करेगी, आउरत आपके तरफ 100% अट्रैक और अगर आप किसी का respect करते है नवा आपको इस चीश का ध्यान देना चाहिए कि आप अपने परिवर का respect करो, दूसरी की परिवर का भी respect करो ऐसे लर्के की आदते देखकर नढरत ना embrace होती है, औरत ना affect होती है तो आपको ना अपनी आदतों पर ना ध्यान देनी चाहिए तो बात करते हैं हम लोग दूसरे पुइंट के बारे में दूसरों का हेल्प करो जो लोग दूसरे का हेल्प करते ना बिना सुार्थ के बिना लालच के वो औरतों को ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है इसी भी जरूरत मंद का ना हेल्प करने वाला लड़का छोटे से छोटे बरे से बरे लोगों का रिस्पेक्ट करने वाला लड़का समान देने वाला लड़का ऐसे लड़के के लिए ना औरत के दिल में ना बहुत ही जल्दी जगर बन जाती है क्योंकि औरतों का मानना होता है ऐसे लड़के ना बहुत अच्छे सोच के होते हैं जो दूसरे का हेल्प करते हैं जो जरूरत मंद का हमेशा हेल्प करते हैं ऐसे लरकों से न अवरत जो होती है न बहुती आसानी से न अट्रैक हो जाती है अगर आप किसी को पसंद करते है न तो ये अच्छी आदते न आपके अंदर में होनी जरूरी है अगर आपके अंदर में ऐसी अच्छी आदत ही हो जाती है न तो अवरत न आपके तरफ बहुती आसानी से न अट्रैक हो जाती है तो बात करते हैं हम लोग तीसरे पॉइंट के बारे में प्रॉब्लम का न सुलिश से निकालने वाला लरका साधी सुलिश अवरत जो होती है न सुलिश होए लरकों से न बहुती अच्छे से न पेसा दिया ऐसे लरके न प्रॉब्लम का सुलिश से निकालने वाले होते हैं अवरत ऐसे लरके को अपना प्रॉब्लम सेर करती है जो उसका प्रॉब्लम को सोट आउट कर सके लड़की है ना हर किसी के ओपर ट्रस्ट नहीं करती है हर किसी के ओपर विस्वास नहीं करती प्रॉब्लम को बराने वाले लड़के जो होते है ना अवरत उन्हें ना नजर अन्दास कर देती है तो ऐसे लड़के से ना हमेंसा अवरत दूर रहती है जो लर्का problem create करता है साधिसुदा अवरत जो होती है जो लर्का उसका problem create करता है ऐसे लर्के से हमें साथ दूर रहती है अगर आपके अंदर में अच्छी quality है आप problem का solve कर लेते अगर कोई भी problem आता है बरे से बरा छोटे से छोटा है आप चुटकियों में सोट आउट कर देते हो ना तो साधिसुदा आउरत ना ऐसे लर्के के तरफ बहुती आसानी से ना attract हो जाती है इसलिए वो अपना ना problem share करती है ऐसे लर्कों से ताकि वो उसका problem solve कर सके उसका problem का सोट आउट कर सके अगर आपके अंदर में ऐसी अच्छे आदते हैं तो आउरत आपके तरफ ना बहुती आसानी से ना attract हो जाईगी आपको बहुती आसानी से ना पसंद करने लगेगी इन टिप्स के जड़िये से आप समझ गये होंगे कि आउरतों को कैसे लर्के पसंद आते हैं कैसे लर्के अट्रैक करते हैं अगर आप में ऐसी तीन quality होती है ना तो आप किसी भी आउरत को किसी भी लर्की को ना बहुती आसानी से ना attract कर लोगे अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सेर करना सस्क्राइब करना कमेंट जरू करना कि वीडियो कैसा लगा थैंक यू सो मज़ दोस्तों